हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल टेक्निकल फ्रेंड में। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में लाइव प्रूफ मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने oppo a16k के फ़ोन में जो है अपने स्क्रीन पर डबल टैप करके अपनी स्क्रीन को ऑन कैसे करेंगे और जो स्क्रीन ऑफ गेचर का यूज कैसे करेंगे। पूरी वीडियो देखिएगा, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आप लोगों को यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आना है। यहाँ पे आप लोग नीचे आएंगे तो यहाँ पे तमाम ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन है कन्वेंशन टूल का। सिंपली आप लोगों को कन्वेंशन टूल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे कन्वेंशन टूल के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे आप लोगों को गेचर एंड मोशन का ऑप्शन दिखाई देता है। इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना। अगर गेचर एंड मोशन का ऑप्शन नहीं, आगे मैं बता रहा हूँ क्या करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस। तो यहाँ पे स्क्रीन ऑफ गेचर का ऑप्शन है, स्क्रीन ऑफ गेचर के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे स्क्रीन ऑफ गेचर के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे स्क्रीन ऑफ गेचर का ऑप्शन ऑन रहना चाहिए। अब इसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं double tap to turn screen on का ऑप्शन है। आप इसको यहाँ से ऑन कर लीजिए और जैसे ही आप इसको ऑन करते हैं, आप अपनी स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तुरंत आपकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। अगर ये सारा फीचर आपके फ़ोन में नहीं मिलता है तो आप डायरेक्ट अपने सेटिंग में जाकर double tap to turn screen on लिखकर सर्च कर सकते हैं। वहाँ पे आप लोगों को ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और वहाँ से आप लोग ऑन कर पाएंगे। और गाइस इसमें जो काफ़ी कमाल का फीचर है, जैसे कि यहाँ पे स्विप गेचर भी यूज करना चाहते हैं, सॉरी जो स्क्रीन ऑफ गेचर, जैसे कि draw O to open camera, इसको ऑन कर देते हैं, आपकी स्क्रीन ऑफ रहेगी तो आप अपने स्क्रीन पर वो ड्राव करेंगे तुरंत आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। We draw करेंगे तो आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी और यहाँ से म्यूजिक कंट्रोल को भी ऑन कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में ऐड गेचर का ऑप्शन है, ऐड गेचर के ऑप्शन पर क्लिक करके और जो काफ़ी ज़्यादा गेचर आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।